नमस्कार दोस्तों,, आपका स्वागत है मेरे चैनल विंला पाक सागल है दोस्तों आज हम आपने वीडियो में सूखे की चटनी लेकिए आए आपको तो पता ही है कि कि आवला कितना पाइदा करता है जैसे मेरे इखीन को निखारता है भालों को भी लंबा करता है और आखों की रोसनी को बढ़ाता है डियाइजेशन ठीक करता है कोलेस्टाल के लेवल को भी ठीक रखता है और खुन की कमी को भी मेंटेन किये रहता है तो दोस्तों इसमें बिटमिल सी की भरपूर मात्रा होती है आईरन भी होता है फाइबर भी चमता को बहुत बढ़ाता है तो हम आपसे एक रिक्वेश्ट कर सकते हैं कि आप किसी भी तरह आवला डेली खाएं जैसे आप उसको अप्चौन प्रास काएं चटनी खाएं मुरब्बा का किसी भी तरह से आप आवला जरूर लें तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो अगर पस जाएंगे एक कटोरी सुखावा आवला लेकर पाने में भी गोती यह थे घंटा पहले फिर इसको निकालकर अच्छे से धो करके सुखे कपड़े में हम इसको सुखा लिए हैं चार से पांच चमच सरसो का तेल है यह भी सूथ है घर का बना हुआ है एक चमच बढ़ा जीरा पाउडर दो चमच बढ़ा पच्छ फोरन पाउडर है इसमें जीरा मेथी मंग्रेग अजवाई राई और सौप से यह बना हुआ है पहले इसको हम लेकर के भून दिये हैं फिर पीस दिये हैं 25 से 30 पीस लसुन का छिला हुआ कली है 5 से 6 पीस लहारी मिर्च है आप चाहें त चक्नी बना रहे हैं तो गुड़ों का खान है लाल मिर्च मुकसान करेगा आप अपने टेस्ट एकार्डिंग जो चाहें वो ले सकते हैं तीन से चार्ट टुकड़ा आदरक्के हैं एक चमच कलोंजी है या हम अपने लेंग्वेज में इसको मग्रेल करते हैं एक चमच आज करके दर दरा पीस लेगे दोस्तों गैस जला कर मुस्पर कड़ा ही रख दी है और चमच सरसो का तेल डालेंगे देखिए दोस्तों तेल गरम हो गया है अब हम फ्लेम को लो रखेंगे सबसे पहले हम उसमें डालेंगे हींग चितक रहा है ती इसमें आधा चमच राई डाले दोस्तों अब हम इसमें लैसुन मिर्चा और अध्रक का पेश्ट डालेंगे और इसको चलाएंगे थोड़ा इसको गरब होने देंगे अब यह लैसुन मिर्चा और अध्रक का पेश्ट भून के तयार हो गया है चेर को हम लो रखेंगे और इसमें हम सारा मिटेल डालेंगे लालकर फिर हम इसको चलाएंगे दो मिनट के लिए दोस्तों सब मसाला भूनकर तयार है अब हम इसमें आवला बालेंगे यह आवला को मिक्सी में हम दरदरा पीस लिए अब हम इसको चलाएंगे इसमें टेश्ट के एकारड़ी हम नमक डालेंगे दोस्तों इसमें आप चाहे तो तेल और बढ़ा सकते हैं लेकिन हम कम तेल में आवला का चट्नी कोई भी बनाए तो आप उसमें लोहे के कड़ाहि के लोहे के बर्तन का यूज करें क्योंकि उसमें आईरन भरपूर मातरा में होता है नोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर करें अगर आप मेरे चैनल में नए है तो इसे सब्सक्राइब करना नो भूलें